A very very good evening, बहुत बहुत स्वागत है आप सब लोगों का Unacademy Computer Science channel पे, जहां पे आपको मिलेगी बहुत सारी अनलिमिटेड लर्निंग। मेरा नाम है विश्वदीप और मैं आप लोगों के साथ में डिस्कस कर रहा था यहां पे coa, जहां पे आज हम स्टार्ट करने वाले हैं एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सेशन, जिसमें कि हम बात करेंगे Locality of Reference क्या होता है उसके बारे में और cache memory क्या होती है उसके बारे में। यह बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहां से दो मार्क का क्वेश्चन बराबरी से हर बार पूछा गया है। तो हर बार अगर दो मार्क पूछा गया है तो डेफिनेटली हम अच्छे से पढ़ेंगे ताकि हम दो मार्क मिनिमम सिक्योर कर पाए। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को, बट मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस कर दूं पहले उन लोगों के लिए जो मुझे नहीं जानते हैं। मेरा नाम है Vishvadeep Gothi और मैं इस चैनल पे एज चैनल एडिटर काम करता हूं, इस particular computer science YouTube channel पे। और साथ ही साथ मैंने gate exam मल्टीपल टाइम्स लिखा है, रैंक यहां पे है, मास्टर्स की और एक्सपीरियंस की सारी इंफॉर्मेशन यहां पे है। अगर आप सब लोगों को चाहिए लर्निंग तो मैं हूं आप लोगों के लिए, ताकि मैं आपको दे पाऊं अनलिमिटेड लर्निंग। कैसे? इस चैनल के थ्रू। और क्या मिलेगा सर चैनल पे? चैनल पे मिलेंगे कंटेंट, सारी सब्जेक्ट्स की प्लेलिस्ट मिलेंगी कंप्लीटेड वाली, पूरा कंटेंट है gate की प्रिपरेशन से लेके तो सब कुछ, इंटरव्यू प्रिपरेशन तक, आफ्टर the gate preparation के लिए strategies of GATE preparation, motivation and everything is over here. एक बार प्लेलिस्ट और वीडियो सेक्शंस को जरूर एक्सप्लेन करें और एक्सप्लोर करें। बट अगर आप लोगों को और लर्निंग चाहिए तो अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे आना पड़ेगा, क्योंकि वहां पे और भी आपको इंटरैक्टिव वे में अच्छी लर्निंग मिलेगी और ज्यादा मजेदार लर्निंग मिलेंगी फ्री में। वो भी कैसे आपको एक्सप्लोर करना है अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म को बता देता हूं। Unacademy डॉट कॉम पे जाओ वेब ब्राउजर में, या फिर अनअकैडमी लर्नर ऐप डाउनलोड करो और gate ईएससी कैटेगरी में अपना अकाउंट बनाओ, फिर मेरा प्रोफाइल सर्च करो और उसको फॉलो कर लो। इसको फॉलो करने से मेरी प्रोफाइल के अंदर मिलेगा आपको एक सेक्शन जिसमें होंगी स्पेशल क्लासेस। ये स्पेशल क्लासेस वो हैं जो मैंने फ्रीली ले रखी है अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे, free, absolutely free, hundreds of classes are there. कैसे एक्सेस करोगे सारी क्लासेस को? या तो वहां जाके या फिर इस यूआरएल पे जाके आपको फ्रीली ऑर्गेनाइज्ड मैनर में इस यूआरएल पे सारी की सारी क्लासेस मिल जाएंगी। अगर आप लाइव क्लास या कोई भी रिकॉर्डेड अनअकैडमी की फ्री क्लास एक्सेस करना चाहते हो, फर्स्ट टाइम यूजर हो, तो ये कोड यूज करके और अनलॉक कर लेना फ्री कंटेंट ऑफ अनअकैडमी। अगर आप स्पेशल क्लासेस लाइव अटेंड करते हो, एक तो इंटरैक्टिव वे में आप लर्निंग कर सकते हो, फोन का फीचर है लाइक अ फोन कॉल, आप रेज हैंड करके और एक एजुकेटर से बात कर सकते हो लाइव क्लास में। साथ ही साथ नोटिफिकेशन मिल जाएंगे, लेक्चर्स नोट डाउनलोड करने की फैसिलिटी मिल जाएगी, लेक्चर डाउनलोड करके और बाद में सीखने की आपको फैसिलिटी मिल जाएगी।
अगर आप लोग चाहते हो कि ये फ्री क्लासेस आपके बेनिफिट में आए तो डेफिनेटली एक बार एक्सप्लोर जरूर करें। जो आपका एम है वो मेरा भी एम है, और वो है आपकी अच्छी gate की रैंक। क्यों जरूरी है? क्योंकि आपको एक किक चाहिए, एक पर्टिकुलर हेड स्टार्ट चाहिए जिसके थ्रू आप एक ऐसे करियर तक पहुंच पाओ जो और जिसका सपना आप और आपके पेरेंट्स और आपके आसपास वाले जो आपके वेल विशर्स हैं वो देखते हैं। एक अच्छा जॉब, रिस्पेक्टेबल सैलरी और बहुत सेटिस्फैक्शन वाला वर्क जहां पे आप अपनी स्किल्स को यूज करके और इस सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की कम्युनिटी को अच्छे से अपना कंट्रीब्यूशन दे पाओ। बट ये इतना आसान है क्या? आसान तो है, बट वो आसान तब होगा जब आपकी प्रिपरेशन इस gate की इस तरीके की हो कि आप मिनिमम टाइम वेस्ट करो, मैक्सिमम एफिशिएंसी और प्रोडक्टिविटी के साथ काम करो। जब आप इस तरीके से अपनी प्रिपरेशन को लेके जाओ कि लिमिटेड टाइम में मैक्सिमम आउटपुट आप अपने आप से निकाल पाओ। मुश्किल होता है, यस, फ्री पढ़ के या फ्री सोर्सेस से पढ़ के गाइडेड स्टडी के बिना तो और भी ज्यादा मुश्किल है। तो अगर आपको गाइडेड स्टडी चाहिए तो सबसे अच्छी चीज होगी उसमें कि आपको यह पता चलेगा कि कब क्या करना है ताकि आप अपनी प्रोडक्टिविटी को टॉप नॉच कर पाओ। आप ये समझ पाओ कि मुझे कॉन्फिडेंस कहां से मिलेगा, कैसे मिलेगा, मुझे अच्छी लर्निंग कैसे किस तरीके से मिल सकती है, प्रॉब्लम सॉल्विंग कैसे होगी, उसे कैसे इंप्रूव किया जा सकता है। अगर आपको गाइडेड स्टडी चाहिए तो आप अनअकैडमी प्लस ज्वाइन करो, जहां पे आपको मिलेंगी live classes, daily practice problems, weekly quizzes, crash courses, other type of batches, doubt solving और भी ऐसी चीजें जिसके थ्रू आपका जो प्रिपरेशन है वो होगा हाईएस्ट प्रोडक्टिव प्रिपरेशन। ये अनअकैडमी प्लस के जो क्लासेस हैं वो ऑर्गेनाइज्ड, सिस्टमेटिक और स्ट्रक्चर्ड क्लासेस के थ्रू होता है, ताकि आप लोगों को अपनी तरफ से ज्यादा एफर्ट्स लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी to understand, to obtain that what to do at what time. ये अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन आप वेरियस ड्यूरेशन के लिए ले सकते हैं। कोई भी ड्यूरेशन आप जो सिलेक्ट करेंगे अपनी प्रिपरेशन प्लान के अकॉर्डिंग, उस ड्यूरेशन में चेकआउट के टाइम पे ये कोड यूज करना V Deep ten, V D double E P one zero, इस कोड को यूज करके आपको टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा प्लस सब्सक्रिप्शन के लिए, और मिलेगा आपको मेरा पर्सनल गाइडेंस और मेरी पूरी टीम का सपोर्ट। अगर आप लोग चाहते हो कि आपको और ज्यादा पर्सनलाइज्ड प्रिपरेशन मिले तो आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन पे जाओ, जहां पे प्लस के बेनिफिट्स के साथ ही साथ आपको मिलेगा एक पर्सनल कोच का बेनिफिट। ये पर्सनल कोच क्या करेंगे, आपको वन ऑन वन गाइडेंस देंगे, आपका प्रिपरेशन strategy बना के देंगे पर्सनलाइज्ड वाला, कस्टमाइज्ड स्टडी प्लान मिलेगा आपको, ताकि आप अपने कैरेक्टर्स और अपनी कैरेक्टरिस्टिक्स और अपनी लर्निंग स्पीड और अपनी डे टू डे एक्टिविटी के अकॉर्डिंग स्टडी प्लान आपको मिल जाएगा।
आपका परफॉर्मेंस ट्रैक किया जाएगा, उसको इंप्रूव करने के लिए टिप्स मिलेंगी, स्टडी बूस्टर सेशन मिलेंगे, पर्सनलाइज्ड टेस्ट एनालिसिस मिलेगा, डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग इंस्ट्रक्टर्स मिलेंगे और एक्स्ट्रा प्रैक्टिस सेट्स एंड नोट्स भी मिलेंगे। यह आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन भी आपको 6, 12, 18, 24 मंथ्स के लिए मिल जाएगा। कोई भी सब्सक्रिप्शन लो, कोड आपको याद है, ये कोड यूज करके 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट और मेरा पर्सनल गाइडेंस पा सकते हैं। नया बैच gate 23 के लिए स्टार्ट हुआ है। कब से स्टार्ट होगा? थर्टींथ ऑफ अक्टूबर से। With what course? Algorithm by Sanchit Jain sir. तो अगर आप चाहते हैं कि आप टॉप क्लास एजुकेटर्स के साथ पढ़ के और उनके साथ बेस्ट लर्निंग चाहते हो तो जल्दी से अनअकैडमी प्लस पे आ जाओ और जल्दी से अपनी लर्निंग स्टार्ट कर दो। एक नया ऑफर रोल आउट हुआ है कि अगर आपने 12 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लिया तो 4 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन एक्स्ट्रा आपको ऐड हो जाएगा आपकी प्रोफाइल में। क्या फायदा है? gate 23 के जितने एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए यह बहुत बड़ा फायदा है, ताकि उन लोगों को एक्स्ट्रा 4 मंथ्स जो gate 23 तक का प्रिपरेशन का प्लान है वो उसके लिए अलग से पे करने की जरूरत नहीं होगी, इतने में काम हो जाएगा। और बट ये ऑफर सिर्फ टेंथ ऑफ अक्टूबर तक ही है। तो अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो जल्दी से लेके और अपनी लर्निंग स्टार्ट कर दो। याद रहे कोड जो है वो है ये। अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो कैंपस प्लेसमेंट की IT jobs के लिए तो उसके लिए भी अलग से कैटेगरी है अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे, टेस्ट सीरीज और नई बैचेस भी लॉन्च हुई हैं, तो अगर आप उसके लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो वहां भी सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। याद रखिएगा कोड आपको जो लगाना है कहीं भी किसी भी चीज को अनलॉक करने के लिए वो है वीदीप टेन। ओके, आज का बहुत इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है और इस सेशन के बाद जो आप सीखोगे वो बहुत लंबे टाइम तक आपको याद रहने वाला है। यह मैं गारंटी लेता हूं कि आपको याद रहेगा, बट इसके लिए आपका फुल कंसंट्रेशन मुझे चाहिएगा। जब तक आप पूरे कंसंट्रेशन के साथ यहां पे प्रेजेंट नहीं रहेंगे और इन चीजों को उसी तरीके से नहीं समझेंगे जिस तरीके से मैं समझाना चाहता हूं तो प्रॉब्लम हो जाएगी। क्या प्रॉब्लम होगी? आप लोगों को ज्यादा टाइम तक वो कंसेप्ट याद नहीं रहेंगे। एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट बताता हूं मैं। स्टूडेंट्स ना क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेते हैं, सब कुछ सीख लेते हैं, सॉल्व करने के लिए टाइम पे या प्रैक्टिस करने के टाइम पे मैक्सिमम क्वेश्चन सॉल्व भी कर देते हैं, बट जब नया gate का क्वेश्चन आता है ना तो मैक्सिमम स्टूडेंट उसको समझ ही नहीं पाते कि ये क्वेश्चन का सॉल्व कैसे किया जाए। बहुत बड़ी आर्ट है। उस आर्ट का रीजन बताऊं क्या है? आपको यही नहीं समझ में आता है कि जो आपने पढ़ा है उनमें से कौन सा नॉलेज हमें यूज करना है ताकि ये क्वेश्चन सॉल्व हो पाए।
और वो पता है गैप क्यों आता है? इसलिए आता है क्योंकि आप समझ ही नहीं पाते हो जब आपको टॉपिक पढ़ाया जाता है कि ये जो चीज हम समझ रहे हैं ये दूसरी चीजों से कैसे कनेक्टेड है। अगर आप उन दूसरी चीजों से, उस क्वेश्चन से इस नॉलेज को कनेक्ट कर पाओगे तो इमीडिएटली आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। बट उसके लिए आपका क्या चाहिए? आपका कंसंट्रेशन चाहिए। जब आप लर्न करते हो तब आप सिर्फ रटने की कोशिश करते हो, सर ने ये बताया, हाँ ठीक है, उसके आजू बाजू आगे पीछे की चीजें कनेक्ट करने की कोशिश नहीं करते हो, इसीलिए प्रॉब्लम आती है। कनेक्ट करने की कोशिश करो तो ऑटोमेटिकली आपसे क्वेश्चन भी बनने लगेंगे। तो जल्दी से बताओ मैसेज करके, आर यू रेडी? तो फिर हम स्टार्ट करेंगे सेशन को और अनलिमिटेड लर्निंग जो है वो स्टार्ट होगी। जल्दी से मैसेज करके बता दो, are you ready guys? If you are ready then let's start the session. Session थोड़ा बड़ा होने वाला है आज, ताकि हम एक ही सेशन में सब कुछ जो मैं पढ़ाना चाहता हूं वो सब कुछ कवर कर पाए। तो स्टे ट्यून्ड, भागना नहीं बीच सेशन में, और स्टार्ट करते हैं Locality of Reference. पहले एक एक वर्ड को तोड़ते हैं और उनका मीनिंग समझते हैं, उसके बाद डेफिनेशन और उसके बाद मीनिंग भी समझेंगे। तो सबसे पहले बात है लोकेलिटी। लोकेलिटी का मतलब है नेबरहुड, आस पड़ोस। लोकेलिटी का मतलब क्या है? आस पड़ोस और या फिर नेबरहुड। रेफरेंस का मतलब यहां पे जो है वो है सीपीयू का मेन मेमोरी तक रेफरेंस। अच्छा, एक क्वेश्चन मुझे दिमाग में आया कि सीपीयू मेन मेमोरी पे क्यों जाएगा, सीपीयू मेन मेमोरी को रेफर क्यों करेगा? आपका आंसर आना चाहिए यहां पे। मैं लिख देता हूं, यहां पे इनके मीनिंग लिख रहा हूं, तब तक आप लोग बताओ कि सीपीयू मेन मेमोरी तक जाता क्यों है। रेफरेंस का मतलब है CPU's reference to main memory RAM, है ना? क्यों जाता है मेन मेमोरी तक सीपीयू? अब अगर आपको यही नहीं याद है, इसका मतलब आपने आर्किटेक्चर पार्ट में कुछ पढ़ा ही नहीं मुझसे, या फिर आपको याद ही नहीं है। क्यों? क्योंकि सर हम तो फालतू की चीजें याद रखने में विश्वास रखते हैं, हमको इधर उधर की सारी पंचायती की खबर रहती है, ये याद नहीं रहता। अरे बताओ भैया, सीपीयू जब इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करता है तो इंस्ट्रक्शन फेच कहां से करता है? मेन मेमोरी से। तो प्रोग्राम तो वहीं रखा है ना, तो इंस्ट्रक्शन कहां से लेके आएगा? मेन मेमोरी। उसके लिए सीपीयू को एड्रेस जनरेट करना पड़ेगा, मेमोरी तक जाना पड़ेगा। हाँ, सीपीयू जब डेटा एक्सेस करने जाएगा, मतलब ऑपरेंड फेच करने जाएगा, तो वो भी कहां मिल सकता है? मेन मेमोरी में। तो सीपीयू का रेफरेंस कब आता है मेन मेमोरी के लिए? तब जब सीपीयू प्रोग्राम एग्जीक्यूट करने के लिए इंस्ट्रक्शन या डेटा को उठाने जाता है। कहां पे? मेन मेमोरी पे। चलो, अगर ये समझ में आया तो अब इन दोनों वर्ड को कंबाइन करते हैं कि सीपीयू जब मेन मेमोरी को रेफर करता है तो एक नेबरहुड या एक लोकेलिटी या फिर एक आस पड़ोस बन जाता है उस पर पर्टिकुलर Reference का। ये होता क्या है, बड़ी सिंपल सी चीज है, वो ये है कि अगर सीपीयू ने, अगर सीपीयू ने मेन मेमोरी के एक एड्रेस को एक्सेस किया, अज्यूम करो कि सीपीयू ने करंटली मेन मेमोरी को एक्सेस किया है एड्रेस 1000 पे, तो ये जो फिनोमिना है ना Locality of Reference, ये बोलता है कि अगर सीपीयू ने एक बार एक्सेस किया इस मेन मेमोरी को एड्रेस 1000 पे, तो इस चीज की प्रोबेबिलिटी पक्का है कि सीपीयू या तो एड्रेस, सेम एड्रेस 1000 को या इसके आसपास के एड्रेसेस को रेफर पक्का करेगा। ये एंटिसिपेशन है। क्या है ये? एंटिसिपेशन। किसका? हमारे साइंटिस्ट का। Through the different different experiments they have decided और अंडरस्टूड that ऐसा होता है कि जब सीपीयू ने एक एड्रेस पे मेमोरी को रेफर किया, एक्सेस किया, रीड राइट किया उस एड्रेस पे, तो आसपास के एड्रेस या फिर सेम एड्रेस को सीपीयू रेफर करेगा। इसको क्या बोलते हैं? Locality of reference. एग्जाम्पल बताऊं रियल लाइफ से, तुम्हारा अपना बचपन याद आ जाएगा। देखो बचपन नहीं बचपन याद आएगा, बता देता हूं, एग्जाम्पल बता देता हूं। ये देखो, आप क्लास में बैठे हो, ये रहा क्लासरूम, ऐसे ही एक टेबल, एक टेबल, ये तीन फ्रेंड्स यहां पे बैठे हुए हैं, यहां है टीचर। अब अगर टीचर को लगा कि ये कुछ मस्ती कर रहे हैं, यहां पे टीचर गया और इसको तीन चार टिकाई लाइन से, जब एक बार इसको पिटाई की, एक थप्पड़ मारा या पीठ पे मारा, तब इसको एंटिसिपेशन था कि टीचर एक से रुकेगा नहीं, तो ये ऑलरेडी ऐसे मोड में है और वैसे ही रहेगा जब तक कि टीचर फिनिश ना कर दे। मतलब दो तीन चार लगातार पड़ेगी पड़ेगी इसको। बट इसके पास वाले जो है ना वो ऑटोमेटिकली कोने में हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनको मालूम है कि सर ने अगर इसको मारा तो हमें भी मारने के चांसेस बनते हैं, हमें भी एक आध दो इंटरेस्ट में ब्याज में लग जाएगी, मूलधन तो यहां ब्याज इसको मिल जाएगा पक्का। आई बात समझ में? आई बात समझ में? यही तो Locality of Reference है। सीपीयू ने, टीचर ने मारने के लिए इसको एक बार मारा तो उसी को या उसके आसपास वाले लोगों को भी मार पड़ सकती है अगली बार। इसकी एंटिसिपेशन है, हाँ वही है Locality of Reference. आई बात समझ में? अभी Locality of Reference क्या है, डेफिनेशन समझ में आ गई? अच्छा, डेफिनेशन ये रही, if CPU has requested one address for memory access, अगर सीपीयू ने रिक्वेस्ट किया है एक मेमोरी एड्रेस फॉर एक्सेस, क्या होगा आगे?
then that particular address और nearby addresses will be accessed soon. Same address और आसपास के एड्रेस जो हैं उनका एक्सेस सीपीयू बहुत जल्दी कर लेगा। इस फिनोमिना को क्या बोलते हैं? Locality of reference. अब ये जो Locality of Reference मैंने बताई, इसमें दो चीजें हैं। किसको नेक्स्ट पड़ेगी? सेम उसी को जिसको अभी सीपीयू ने मारा या टीचर ने मारा, या पास वाले को जो उसका नेक्स्ट वाला है। मतलब अगर एग्जाम्पल के तौर पे देखा जाए या रियलिटी में सीपीयू में देखा जाए, तो अगर सीपीयू ने ये एड्रेस एक्सेस किया अभी करंटली, तो कौन सा एड्रेस नेक्स्ट एक्सेस होगा? अगर थोड़ी देर बाद सेम यही एड्रेस सीपीयू ने एक्सेस किया, या फिर हो सकता है आसपास के एड्रेसेस एक्सेस किए। तो यहां दो अलग-अलग पार्ट में ये डेफिनेशन डिवाइड हो जाती है। अगर सेम एड्रेस को सीपीयू एक्सेस करेगा थोड़ी देर के बाद वापस, तो इसको बोलते हैं टेम्पोरल Locality of Reference, ठीक है। और अगर सीपीयू ने आसपास के एड्रेस को एक्सेस किया तो उसको बोलते हैं स्पेशियल Locality of Reference. तो सीपीयू ने एक एड्रेस रेफर करने के बाद थोड़ी देर के बाद किसको रेफर किया? सेम एड्रेस को, तो इस चीज को बोलेंगे टेम्पोरल Locality of Reference. और अगर आसपास के एड्रेसेस को किया तो क्या बोलेंगे? स्पेशियल Locality of Reference. तो यही डेफिनेशन को दो अलग-अलग पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है, ठीक है। तो ये जो है टाइप है अलग-अलग किसके? Locality of Reference के, टेम्पोरल और स्पेशियल। अब टेम्पोरल में मैंने क्या कहा कि थोड़ी देर के बाद वही एड्रेस जो थोड़ी देर पहले रेफर हुआ था उसी को सीपीयू वापस से एक्सेस कर रहा है, है ना। तो अकॉर्डिंग टू द टाइम, थोड़ी देर के बाद according to the time CPU is referring same address again and again, that is temporal Locality of Reference. तो इसका जो बेस है वो किसके बेसिस पे है? बेस्ड ऑन टाइम। थोड़ी देर के बाद सेम एड्रेस वापस रेफर हुआ। और स्पेशियल Locality of Reference जो है वो किसके बेसिस पे है? बेस्ड ऑन स्पेस, आसपास के एड्रेसेस को सीपीयू एक्सेस करेगा। तो स्पेशियल एंड टेम्पोरल दो अलग-अलग टाइप हो गए। टेम्पोरल का मतलब if same address is referred soon, if nearby addresses are referred soon.
ये होगा टेम्पोरल और स्पेशियल, है ना। समझ में आ गई बात? ये दोनों Locality of Reference को अगर आप समझ गए हो तो बहुत अच्छी बात है। यस नो लिखो जल्दी से और फिर हम आगे बढ़ते हैं। अब आप बोलोगे सर इतने एक्सपेरिमेंट कर लिए, है ना, बहुत सारी जांच पड़ताल ये वो सब करने के बाद में ये Locality of Reference का कंसेप्ट निकाल लिया। किसने निकाल लिया? साइंटिस्ट ने। कंसेप्ट भी दे दिया, फिनोमिना दे दिया। फायदा क्या है इसका? फायदा क्या है इसका? फायदा जो है वो साइंटिस्ट ने सर्च किया और इस तरीके से एक ऐसा एक नया उन्होंने इंप्लीमेंटेशन दिया एक कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन का जिसमें परफॉर्मेंस इंप्रूव हो पाए। तो इस Locality of Reference के बेसिस पे उन्होंने क्या, उन्होंने क्या अंडरस्टैंड किया? उन्होंने यह अंडरस्टैंड किया कि जब सीपीयू कोई प्रोसेस रन करता है तो वो मेन मेमोरी के सारे के सारे कंटेंट को एक बार एक साथ रेफर नहीं करता। एक एड्रेस, फिर उसके बाद next address, next address, next address, और ये जो एक पर्टिकुलर टाइम ड्यूरेशन हमने लिया है, एक टाइम स्पैन लिया है, इस टाइम स्पैन में जो सीपीयू है वो कुछ ही छोटी-छोटी लोकेलिटीज का रेफरेंस करता है मेमोरी से कि सीपीयू जब एक प्रोसेस रन करेगा तब इतना, इतना और इतना ही सीपीयू एक्सेस करता है। ठीक है, और बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं इस चीज के। मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं। आपके पास एक बड़ा सा वार्डरोब है जिसमें ढेर सारे कपड़े हैं, है ना। जब समर टाइम आया या let's say winter time, उल्टा लेते हैं, विंटर टाइम आया तो इस वार्डरोब के कुछ ऐसे कलेक्शन को आप यूज करोगे एक पर्टिकुलर टाइम ड्यूरेशन में, 2 मंथ्स 3 मंथ्स के लिए, जब विंटर क्लॉथ की जरूरत पड़ती है तब आप वो सारे क्लॉथ यूज करोगे। आप समर वाले ड्रेसेस यूज नहीं करते हो यूजुअली, जो लाइट ड्रेसेस हैं आपके या लाइट शर्ट्स हैं आपके, आप जो भी आपके समर की ड्रेसेस हैं वो यूज नहीं करोगे। ऑफकोर्स, ऑफकोर्स आप ठंडी में ऑफकोर्स मैक्सिमम जगह पे ऐसा ही होता है कंट्री, इस कंट्री में तो, until unless you are not on, on a you know very very extreme place, तो आपको रेनकोट की भी जरूरत नहीं है। ठंड में रेनकोट की जरूरत मैक्सिमम टाइम नहीं लगती, ऑफकोर्स नहीं लगती है। तो आप एक पर्टिकुलर वार्डरोब को ही एक्सेस करते हो।
जैसे कुछ महीनों तक जब आप लॉकडाउन में थे, तब लॉकडाउन में आपने बहुत सारी अपनी जो अच्छी ड्रेसेस थी बाहर जाके जिनको पहन सकते हो आप, या फिर शादी पार्टीज में जो पहनते हो आप, सूट्स हैं आपके, या फिर लेडीज की जो सूट्स हैं वो जो एकदम बहुत ज्यादा फैंसी वाले ड्रेसेस हैं वो आपने यूज नहीं की। आप मैक्सिमम टाइम वही ड्रेसेस यूज कर सकते हो या कर रहे थे जो आप रेगुलरली घर में पहनते हो। इसका मतलब एक पर्टिकुलर ड्यूरेशन में आपने पूरे वार्डरोब के कुछ ही सेक्शन को यूज किया, बाकी के एज इट इज रखे रहने दिए। होता है ऐसा, हर किसी के लिए होता है। यहां भी ऐसा हो रहा है कि एक टाइम पे जब सीपीयू रन करता है प्रोसेस को, तो कुछ ही छोटी-छोटी लोकेलिटीज ऐसी हैं मेन मेमोरी की, वही सीपीयू यूज करता है, बाकी यूज नहीं करता है। बाकी as it is main memory में है बट यूज नहीं है। अब जरूरत सीपीयू को छोटी-छोटी इतना इतना डेटा की ही है, बट फिर भी हम सीपीयू को बोलते हैं कि तुम मेन मेमोरी, इतनी बड़ी मेन मेमोरी पे जाओ और वहां से बहुत सारा टाइम लेके और इस कंटेंट को एक्सेस करो। ये तो बड़ा ही प्रॉब्लमेटिक केस है। अच्छा, एक और एग्जाम्पल मेरे दिमाग में आया, जब तक एग्जाम्पल खत्म नहीं होते मेरे को चेन नहीं आती है। एक और एग्जाम्पल मेरे दिमाग में आया, ये है आपकी हार्ड डिस्क। इस हार्ड डिस्क में आपने क्या किया, हमारे जितने लेक्चर्स हैं उनको डाउनलोड कर करके रख लिया। सारे सब्जेक्ट्स के लेक्चर्स आपने रख लिए, ओएस के लेक्चर्स रख लिए, coa के लेक्चर्स रख लिए, आपने डेटा स्ट्रक्चर के रख लिए, सारे कोर्सेज के लेक्चर्स रख लिए, एक एक फोल्डर बना दिया। अब आपने gate की प्रिपरेशन स्टार्ट की एकदम फ्रेश, और दो सब्जेक्ट पैरेलली आप पढ़ रहे हो। तो दो सब्जेक्ट आप अगर पैरेलली पढ़ोगे तो आप ओएस, लेट्स से आपने डेटा स्ट्रक्चर से स्टार्ट किया और coa से स्टार्ट किया, तो ये दो सब्जेक्ट के लेक्चर्स को आप हमेशा देख रहे हो, ठीक है, देख लिया भैया इसके और इसके। जब आप सीओ और डेटा स्ट्रक्चर पढ़ोगे तब ओएस के फोल्डर्स को आप हाथ नहीं लगाओगे, डीबीएमएस के फोल्डर को आप हाथ नहीं लगाओगे, टीओसी के फोल्डर को आप हाथ नहीं लगा रहे हो। तो पूरी हार्ड डिस्क में इतना कंटेंट है, बट उसमें से at a particular duration of time आपने कुछ कंटेंट ही एक्सेस किया, बाकी का नहीं किया। मतलब आपके हार्ड डिस्क के इस पर्टिकुलर पार्ट का रेफरेंस का एक लोकेलिटी बन गया कि इतना इतना ही अभी हमको जरूरत पड़ेगी और इससे ज्यादा नहीं पड़ेगी। अभी करंटली थोड़े हो सकता है एक महीने बाद जब ये दो कोर्स खत्म हो जाए, नए दो कोर्स आए, तो नए दो कोर्स को एक्सेस करोगे, इनको एक्सेस नहीं करोगे। तो लोकेलिटी बन जाती है किसकी, एक्सेस की, रेफरेंस की। यहां पे भी सीपीयू में भी ऐसा होता है कि लोकेलिटी बन जाती है, बट फिर भी आप क्या करते हो, उन लोकेलिटीज को मेन मेमोरी में ही रखे नहीं देते हो, तो टाइम ज्यादा लगेगा। अगर टाइम ज्यादा लगेगा तो of course it's not a good performance thing for you, ये अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है आपके लिए। तो साइंटिस्ट ने सोचा कि एक काम करते हैं, अब हमको अगर पता ही है कि सिर्फ और सिर्फ इतना इतना data at a time use में आएगा, तो इतनी बड़ी मेमोरी पे एक्सेस क्यों दिया जाए? तो साइंटिस्ट ने यहां पे सीपीयू और मेन मेमोरी के बीच में एक छोटी सी मेमोरी रख दी। हाँ जी, बिल्कुल हार्डवेयर लगाया बराबरी से, इट्स अ हार्डवेयर। एक छोटी सी मेमोरी हार्डवेयर रख दी और इस हार्डवेयर में क्या कहा कि ये जो लोकेलिटीज हैं जो सीपीयू को अभी डिमांड में है, इन लोकेलिटीज को इस हार्डवेयर में कॉपी कर दो। इस हार्डवेयर में कॉपी करने से फायदा क्या है? सीपीयू को जो चाहिए मिल तो जाएगा, बिल्कुल मिलेगा, कम टाइम में मिल जाएगा, क्विकली मिल जाएगा, बिल्कुल क्विकली मिल जाएगा। तो इसका फायदा क्या है? इसका फायदा यह है कि जब सीपीयू एक्सेस करने जाएगा कंटेंट को, कौन से मेन मेमोरी के कंटेंट को, तो उसको मेन मेमोरी तक बार-बार जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, यहीं से मिल जाएगा। और इस मेमोरी का नाम दिया गया cache memory. तो cache memory जो है वो क्यों यूज में आई कि हमें पता चल गया Locality of Reference कंसेप्ट के बेसिस पे कि सीपीयू कुछ ही लोकेलिटीज को एक्सेस करना चाहता है at a particular duration of time, तो हम उन करंटली डिमांडेड लोकेलिटीज को जो सीपीयू की डिमांड में है उनको एक छोटी और फास्ट मेमोरी में रख देंगे, ताकि क्या हो जाए, ताकि हम उनको एक्सेस कर पाए। कौन एक्सेस कर पाए? सीपीयू एक्सेस कर पाए। कैसे एक्सेस कर पाए सीपीयू? क्विकली एक्सेस कर पाए, कम टाइम में एक्सेस कर पाए। और इस Cache Memory का यूज इतना गजब हुआ कि इसकी वजह से सीपीयू को जो मेन मेमोरी एक्सेस करने के लिए ओवरऑल टाइम लग रहा था वो रिड्यूस हो गया। पहले बहुत टाइम लग रहा था, अभी कम टाइम में ही काम हो गया। तो Cache Memory क्या है? Cache Memory है, उसकी डेफिनेशन मैं यहां पे लिख देता हूं ताकि आपको कंसेप्चुअली वो डेफिनेशन समझ में आए। Based on locality of reference concept, based on the locality of reference concept, current demanded localities of are kept into a smaller and faster memory known as cache.
known as cache. क्या बोलते हैं इस मेमोरी को? Cache memory. अब देखो ये C S E H E spelling है और कैश इसका करेक्ट प्रोनाउंसिएशन है। अब तुम्हारी मर्जी हो, तुम इसको कैश बोलो, कैशे बोलो, कैचे बोलो, कैशू बोलो, जो बोलना है बोल दो। करेक्ट स्पेलिंग और प्रोनाउंसिएशन मैंने बता दिया यहां, ठीक है, ओके। अब ये कैश तो आपने यूज कर ली, पर इसके यूज करने का फायदा क्या हुआ? फायदा क्या हुआ जल्दी से मुझे बताओ, जल्दी से बताओ कि फायदा क्या है इसका। Use of cache reduces CPU's memory access time. CPU का जो मेमोरी एक्सेस टाइम है वो ऑन एन एवरेज रिड्यूस हो जाता है। यह है आपका Cache memory. तो मेन मेमोरी और सीपीयू के बीच में एक छोटी सी मेमोरी हमने लगा दी। हार्डवेयर है बराबर चिप है, एस रैम टाइप की चिप का Cache memory लगा होता है सीपीयू पे। इस Cache memory को ना ऑन चिप कैश भी कहते हैं या ऑन चिप मेमोरी भी कहते हैं, क्योंकि ये किस पे लगा होता है? सीपीयू के मदरबोर्ड पे ही लगा होता है। मेन मेमोरी मदरबोर्ड के बाहर होता है, जो एक सीपीयू का चिप होता है ना, उसी पे ही Cache memory अटैच्ड होता है, इसलिए ऑन चिप मेमोरी भी बोलते हैं कैश को, और मेन मेमोरी सीपीयू के बाहर होती है, ठीक है। चलिए, तो मेमोरी रेफरेंसेस जो हैं वो उसका परफॉर्मेंस इंक्रीज हो जाएगा। किसकी वजह से? कैश को यूज करने की वजह से, और ओवरऑल टाइम जो मेमोरी का एक्सेस का लगेगा वो कम लगेगा। चलिए अब बात करते हैं वर्किंग ऑफ कैश के बारे में। वर्किंग ऑफ कैश के लिए सबसे पहले दो पॉइंट्स हमें समझना होंगे। एक होता है कैश हिट और दूसरा होता है कैश मिस। आपने तीर छोड़ा, तीर निशाने पे लग गया तो हिट, नहीं लगा तो मिस। यही सिंपल सी चीज होती है, वो भी यहां पे है। सीपीयू ने एक एड्रेस जनरेट किया और उस एड्रेस के अकॉर्डिंग सीपीयू ने चेक किया कि क्या मेरा डिमांडेड कंटेंट कैश में प्रेजेंट है। अगर है तो हिट, कम टाइम में कंटेंट मिल गया। अगर नहीं है वो कंटेंट Cache memory में तो सीपीयू को मेन मेमोरी तक जाना पड़ेगा, वो है मिस। जैसा कि आपके साथ होते हैं, आराम से आप अपनी टेबल पे या बेड पे जहां भी बैठते हो, फिर चेक करते हो कि मेरा पेन कहां है, मेरा पेन यहां है कि नहीं। अगर है, मिल गया बेड के आसपास ही तो हिट, नहीं तो आपको उठ के जाना पड़ेगा, फिर वो टेबल से उठा के ले जाना पड़ेगा और उस केस में ज्यादा टाइम लग जाएगा पेन लाने में, वो है मिस। हाँ, कुछ लोग फिर इंजीनियर होते हैं पक्के, रैंग के हाथ के बल जाएंगे पर उठ के नहीं जाते। चलो, बट है तो मिस, टाइम तो एक्स्ट्रा लगेगा ही। डेफिनेशन लिख दिया जाए, cache hit is CPU's demanded content is present in cache. मेरी 11 ईयर की टीचिंग एक्सपीरियंस में मैंने एक स्टूडेंट ऐसा नहीं देखा जिसको इनका डेफिनेशन नहीं पता था। सारे स्टूडेंट्स को ये दोनों चीजें 100% पता थी। अभी तक ऐसा कोई स्टूडेंट मैंने नहीं देखा जिसको कैश हिट और मिस नहीं पता हो, सबको पता था। श्वेता का बड़ा इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन आया है, sir locality size will always be fixed. Shweta इस बारे में डेफिनेटली बात करेंगे, but yes your answer is true, होगा ऐसा, बिल्कुल होगा, फिक्स रहेगी लोकेलिटी की साइज। तो CPU's demanded content is present in cache, उसको बोलते हैं cache hit. When CPU's demanded content is not present in cache. अब देखो cache memory का परफॉर्मेंस तब बढ़ेगा जब मैक्सिमम टाइम सीपीयू का रेफर्ड कंटेंट किसमें मिल जाए, cache memory में मिल जाए। मतलब ज्यादा से ज्यादा हिट हो और कम से कम मिस हो। तो हम बोलेंगे कि हाँ भैया सीपीयू, सीपीयू ने जितना बार डिमांड किया उसमें ज्यादा से ज्यादा हिट हुए, मतलब कैश का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। तो इस पर्टिकुलर चीज को मेजर करने के लिए एक रेशियो दिया गया और इस रेशियो का नाम है, सबको पता है, ये, ये सब पढ़ के आते हैं कॉलेज में, इतना सबको पता होता है, है ना। क्या बोलते हैं उस रेशियो को? Cache hit ratio. लिख देता हूँ यहाँ पे, performance of cache is given by what? Hit ratio. ये हिट रेशियो है क्या? जितनी बार सीपीयू ने डिमांड किया, किसका, किसकी डिमांड की, कंटेंट की डिमांड की, उनमें से कितनी बार हिट हुआ, टोटल रेफरेंसेस में से कितनी बार हिट हुआ, उसे क्या बोलेंगे? कैश हिट का रेशियो। ठीक है, तो कैश हिट रेशियो को हम डिनोट करते हैं एच से, और इसका जो फॉर्मूला है सबको पता है यार, मुझे सिर्फ फॉर्मेलिटी के लिए लिखना है। हिट रेशियो को आप बोलते हो number of hits in the cache divided by total memory references. कितनी बार सीपीयू ने मेमोरी के लिए रिक्वेस्ट की, उनमें से कितनी बार हिट हुआ, उसे बोलते हैं हिट रेशियो। ये पता था कि नहीं तुमको, ये बताओ जल्दी से। जे तुमको पता था कि नहीं?
बबुआ जल्दी बताओ। अरे ओ बांगड़ू, तुम बोलेगा तो हम आगे बढ़ेगा। नंबर ऑफ हिट्स ये, अगर हिट रेशियो 90% है तो क्या मैं बोल सकता हूं कि 10% मेमोरी रेफरेंसेस में मिस हुआ? अगर हिट रेशियो 80% है तो क्या मैं बोल सकता हूं कि मेमोरी रेफरेंसेस 20% मिस होंगे? तो क्या अगर रेशियो के केस में देखा जाए तो हिट रेशियो 0 से लेके 1 के बीच में रहेगा? यस ऑफ कोर्स, टोटल में से कितने हिट हुए, तो हिट तो हमेशा टोटल से या तो बराबर होंगे या कम होंगे। हो सकता है जीरो हिट हुए, सारे ही मिस हो गए, हो सकता है सारे के सारे हिट हो गए, तो हिट रेशियो 0 से लेके 1 के बीच में रहेगा। लिख दूं यहां पे, अगर हिट रेशियो इतना है तो मिस रेशियो कितना होगा? 1 माइनस एच या फिर 100% माइनस एच परसेंटेज। ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं और वर्किंग ऑफ कैश को समझते हैं। ये मेरा सबसे सबसे ज्यादा फेवरेट पार्ट है, क्योंकि इस चीज में मैं ऐसे एग्जाम्पल्स यूज करता हूं जो मुझे पढ़ाने में भी बड़ा मजा आता है। जिन लोगों ने मेरे पुराने लेक्चर्स देख रखे हैं उनको भी बड़ा मजा आता है, क्योंकि यहां पे मैं कुछ ऐसे एग्जाम्पल देने की कोशिश करता हूं रियल लाइफ से, ताकि आपको कैश का काम समझ में आए, है ना। चलो अभी सबसे पहले एक छोटा सा एग्जाम्पल से स्टार्ट करते हैं, which is one of my favourite examples of all the topics. Example कुछ इस तरीके से है कि आपके घर में एक छोटे से बच्चे का है बर्थडे, और उस बर्थडे के लिए आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी मिली है कि आपको जो पार्टी हॉल है आपके घर का, उस पार्टी हॉल को डेकोरेट करना है। अब पार्टी हॉल बहुत बड़ा है, डेकोरेशन के आइटम्स आप लेके आ गए मार्केट से ढेर सारे, सेंटर रूम सेंटर पे आपने सारे वो डेकोरेशन के आइटम रख दिए, बहुत सारे रिबन्स हैं साटन के और कागज के, और बहुत सारे रिबन्स आप लेके आ गए, बलून्स लेके आए, उन सबको आपने ब्लो करके फूल फुला के और एकदम पैक करके नॉट वॉट बांध के और सब यहां एकदम रूम सेंटर में कर दिया अरेंज। अब इतना करने में बहुत टाइम लग गया आपको, और आपके पास पार्टी का टाइम आपके बहुत नजदीक आ रहा है। अब प्रॉब्लम यह है कि पार्टी का टाइम नजदीक है, अगर हमने डेकोरेशन सही टाइम पे किया नहीं तो फिर क्या होगा, तो फिर डांट लगेगी पक्का। मम्मी पापा बड़े लोग बहुत सारा डांटेंगे कि तेरे से एक काम नहीं हुआ। तो आपने क्या किया, चलो यार किसी की हेल्प ली जाए, तो एक छोटे बच्चे को पकड़ा घर में से और उसकी आप हेल्प लेने चले गए। अब आप उसकी हेल्प लेने चले गए तो वो छोटा बच्चा ऐसे बिना ऑफ कोर्स बिना कोई रिश्वत के तो मानेगा नहीं, और आजकल के बच्चे तो बहुत ज्यादा शातिर हो गए हैं। हाँ हाँ बिल्कुल, उनको चॉकलेट आइसक्रीम नहीं चाहिए, चॉकलेट आइसक्रीम बर्गर पिज्जा वगैरह उनकी सबकी डिमांड आराम से हो जाती है। उनको आजकल चाहिए mobile phone with good internet connectivity, जिसमें अच्छा गेम का लेवल होना चाहिए ताकि वो गेम खेल पाए।
तो आपका जो छोटा, मतलब जो आपके घर का छोटा बच्चा है, ऑफ कोर्स वो बच्चा तो काम नहीं करेगा जिसका बर्थडे है, कोई दूसरे बच्चे को ही पकड़ोगे, है ना। आपने उसको पकड़ लिया, बोला चल ठीक है यार मेरा फोन ले लेना, थोड़ी देर के लिए गेम खेल लेना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट मेरी हेल्प करा दे, मैं जो मांगू वो देते रहना रूम सेंटर से लाके, ताकि मेरा डेकोरेशन जल्दी से टाइम पे खत्म हो जाए। ओके फाइन, डील हो गई, डन। आपने मोबाइल दिया उसको, बट उसके पहले आप थोड़े से शातिर बनोगे और अपने जो चैटिंग एप्स हैं उनको लॉक कर दोगे और अपनी गैलरीज एटसेट्रा एटसेट्रा को लॉक कर दोगे ताकि वो आपकी प्राइवेसी पे ना झांक पाए। और फिर क्या किया आपने, उसको फोन दे दिया, ले खेल गेम। वो एक हाथ में फोन और एक हाथ में जो भी आपको आइटम चाहिए वो लेके आ जाएगा। अब क्या है, आपने बोला इस कॉर्नर से स्टार्ट करके कि मेरे को जल्दी से बलून लाके दे, तो क्या होगा अगर आपने बलून मांगा, ये है ना बच्चा, ऑफ कोर्स बच्चे आजकल बहुत नॉर्मल नहीं रहे हैं, बहुत शातिर हो गए बच्चे, तो वो ना एंटिसिपेट करेगा कि आपको चाहिए क्या, भैया दीदी अंकल आंटी बुआ चाचा जो भी आप लग रहे हो उस बच्चे के, वो सोचेगा कि यार इनने एक बलून क्यों मांगा, एक बलून से तो इनका काम चलेगा नहीं, कॉर्नर डेकोरेट नहीं हो पाएगा, मतलब और बलून चाहिएंगे। हाँ, तो वो क्या करेगा, अगर आपने एक बलून मांगा ना तो वो यहां पे आपके पास में रूम सेंटर पे जाके एक बार जाएगा, ढेर सारे बलून अपने हाथ में लाके और कॉर्नर में खड़ा हो जाएगा। आपने बलून मांगा था, ये लो। अब आपने जब एक बलून मांगा, उसने थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम लिया कि एक बलून लेने के लिए वो रूम सेंटर तक तो गया, बट उसके साथ ही साथ वो और ढेर सारे बलून लाके और यहां खड़ा हो गया। अब आपने बोला एक बलून ये लो, फिर थोड़ी देर के बाद जब आपने उस बलून को यहां पे चिपका दिया तो थोड़ी देर के बाद आपने फिर बोला एक और बलून चाहिए। अब ये जो बच्चा है वो टाइम सेव कर रहा है, इसको पता था, हाँ मेरे को पता था आप एक और बलून मांगोगे, देखो मैं लेके आ गया हूं यहां पे। तो वो बच्चा फिर अपने हाथ से ही बलून दे देगा, ये लो। आपने एक और बलून मांगा, ये लो, एक और बलून मांगा, ये लो। फिर सारे बलून का इस पर्टिकुलर कॉर्नर का आपका काम हो गया, उसके पास और दो तीन बलून बचे रह गए, इट्स फाइन. आपने बोला अब एक काम कर, तू ग्रीन कलर का रिबन लेके आ। डेकोरेशन के लिए आपने कहा तू ग्रीन कलर का रिबन लेके आ। अब वो बच्चा यहां आएगा, फिर सोचेगा, सोचेगा तो सही, हाँ स्मार्ट है, आपकी तरह डब्बू नहीं है, है ना, चलो स्मार्ट है बच्चा। कॉर्नर यहां रूम सेंटर आया, उसने सोचा रिबन, एक रिबन से तो काम इनका चलेगा नहीं, अब कॉर्नर पे बलून का काम तो हो गया है, वो बलून छोड़ देगा और रिबन उठाएगा। इस बार आपने बोला एक ग्रीन कलर का रिबन लेके आ, उसने ग्रीन कलर का रिबन यहां हाथ में रखा और भी बहुत सारे रिबन्स को अलग-अलग कलर के हाथ पे लेके आ जाएगा, multiple green, multiple red, blue और अलग-अलग कलर के रिबन लेके और आ गया आपके पास में। ग्रीन मांगा था आपने, ये लो।
थोड़ी देर बाद आप बोलते हो कि एक और ग्रीन कलर उसके हाथ में यहाँ पे रखे हुए हैं, उसने एक और ग्रीन कलर वहीं से दे दिया, टाइम सेव कर लिया। बार बार उसको इस रूम सेंटर तक आने की जरूरत नहीं पड़ेगी। क्यों नहीं पड़ेगी? क्योंकि उसका एंटिसिपेशन था, उसका एक फ्यूचर को देखने का विजन था कि अगर भैया ने, दीदी ने, अंकल, आंटी, चाचा, चाची, बुआ, जो भी आप उसके लग रहे हो बच्चे के, अगर आपने वो एक रिबन मांगा तो और रिबन मांगोगे पक्का। तो उसकी वजह से उसने क्या किया, उसने सारे और दूसरे रिबन्स लेके और यहाँ पे पास में खड़ा हो गया ताकि बार-बार रूम सेंटर जाने की उसको जरूरत ना पड़े। तो क्या उसने टाइम सेव किया? हाँ, एक बार जाके और थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम ले लिया, बट बार-बार उसको रूम सेंटर जाके और हर एक छोटी-छोटी चीज उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। And that is what the basic concept of cache working. अब आप बोलोगे इसमें कहां कैश आ गया सर? बताता हूं, बड़ा मजा आएगा। हाँ, सीपीयू ने सपोज डिमांड किया एक पर्टिकुलर एड्रेस एक्स, इसके डेटा को। अब देखो डिमांड जो है रीड राइट किसी की भी हो, अभी हम उसके बारे में ज्यादा टेंशन नहीं लेंगे। सीपीयू का रेफरेंस मेमोरी का रीड का भी हो सकता है, राइट का भी हो सकता है, किसी का भी हो। सीपीयू ने इस एक्स एड्रेस को एक्सेस करने की कोशिश की, हमको लगा कि भैया सीपीयू ने इसकी डिमांड की है, हाँ मेन मेमोरी के एड्रेस एक्स की, जी हाँ। तो हम क्या करेंगे, हम समझेंगे Locality of Reference का कंसेप्ट, कि Locality of Reference बोलता है कि यही एड्रेस एक्स या इसके आसपास के और एड्रेसेस का कंटेंट सीपीयू एक्सेस कर सकता है, एंटिसिपेशन है। बलून मांगा, आसपास के और बलून मांग सकते हैं भैया। तो हम क्या करेंगे, आसपास के जितने बलून हैं इतना एक पूरा लोकेलिटी उठा के और इस Cache Memory में लेके आ जाएंगे। एक बार के एक्सेस पे हम पूरा लोकेलिटी उठा के Cache Memory में ले आए। क्या सीपीयू ने एक्स के अलावा कोई और दूसरे एड्रेस की अभी डिमांड की? नहीं, मैंने सिर्फ एक ग्रीन कलर का रिबन मांगा था वहाँ खड़े होके, और दूसरे कलर के रिबन मांगे नहीं। बट बच्चा स्मार्ट था ना, एंटिसिपेट किया, तो उसने क्या किया कि एक बार के एक एड्रेस के मिस पे पूरा एक ब्लॉक उठा के यहाँ ले आए। ये लोकेलिटी को हम टेक्निकल लैंग्वेज में ब्लॉक बोलते हैं। लोकेलिटी जो है ना एक, इसको हम टेक्निकल लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, ब्लॉक। तो यहाँ पे पूरी Cache Memory में हम क्या बात करेंगे, ब्लॉक की। तो सीपीयू ने अगर एक एड्रेस को एक्सेस करने की कोशिश की तो वो एड्रेस का कंटेंट जिस भी ब्लॉक में है उस पूरे ब्लॉक को उठा के हम Cache Memory में ले आए। क्या एंटिसिपेशन है हमारा? एंटिसिपेशन है कि आसपास का एड्रेस सीपीयू एक्सेस पक्का करेगा। और ऐसा होता भी है मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइम्स कि सीपीयू आसपास के एड्रेसेस को या सेम एड्रेस एक्स को एक्सेस करने की कोशिश करता है। तो उन सारे एड्रेसेस के एक्सेस के लिए हम फिर इस मेन मेमोरी सेंटर टेबल पे नहीं जाएंगे, हमको यहीं पास में ही खड़े होके और बार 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 दूसरे बलून या फिर दूसरे रिबन्स दे के और काम चल जाएगा। तो क्या हुआ, इन जनरल केस अगर सीपीयू ने एक्सपीरियंस किया कि एक मिस हुआ है Cache Memory में, तो वो क्या करेगा, सीपीयू मेन मेमोरी तक जाता है, मेन मेमोरी से एक पूरा ब्लॉक उठाता है जिसमें वो डिमांडेड कंटेंट था और उसको उठा के और Cache Memory में कॉपी कर देता है। फायदा क्या हुआ, फायदा ये कि ब्लॉक के दूसरे कंटेंट का एक्सेस बहुत जल्दी होने वाला है, इसका एंटिसिपेशन हमें है और उसके बेसिस पे हम क्या करेंगे, उसके बेसिस पे सीपीयू उसके आसपास के एड्रेसेस के लिए कभी भी ज्यादा टाइम लेके और मेन मेमोरी को एक्सेस करने नहीं जाएगा, कैश से ही एक्सेस करके और कम टाइम में उनको एक्सेस कर लेगा। तो Locality of Reference concept से हमें क्या समझ में आया, ये एंटिसिपेशन समझ में आया कि भैया अगर सीपीयू आसपास का एड्रेस एक्सेस करेगा तो ले आओ Cache Memory में। Okay Suryansh Sinha, thank you so much. एक काम आप प्लीज करिएगा, अगर आप लोगों को कोई भी लेक्चर सीरीज अच्छी लगती है तो उसके पहले वीडियो पे जाके और उस पहले वीडियो पे अपना कमेंट जरूर ड्रॉप करिएगा, जो भी आपका फीडबैक है वो जरूर ड्रॉप करिएगा, ये दूसरे स्टूडेंट्स को हेल्प करेगा कि ये प्लेलिस्ट हमें देखनी है या नहीं। ठीक है, चलो, तो अगर इतना आपको समझ में आया, और एग्जाम्पल बताऊं, हाँ बिल्कुल और एग्जाम्पल बताता हूं। आप लोगों को क्रिकेट का थोड़ा बहुत नॉलेज है, बॉलिंग बैटिंग क्या होती है, है ना। सपोज मैं एक क्रिकेट का स्टूडेंट हूं, मैं क्रिकेट की प्रैक्टिस करने के लिए डेली टू डेली ग्राउंड जाता हूं। ओके, ग्राउंड मेरे घर के बहुत नजदीक है, बहुत ज्यादा दूर नहीं है, बट फिर भी थोड़ा तो है, 15 20 25 कदम दूर। वॉक करके ही मैं अपना किट लेके और प्रैक्टिस करने जाता हूं। मैं वैसे तो एक बॉलर हूं बट बॉलिंग ऑलराउंडर हूं, मतलब मेन मेरा जो स्किल है बॉलिंग का है, बट बैटिंग भी मैं ओकेशनली ठीक ठाक करता हूं, है ना। अब मुझे पता है कि जब भी मैं प्रैक्टिस करने के लिए रोज जाऊंगा तो मुझे अपनी प्रैक्टिस में स्टार्टिंग में क्या करना है, बॉलिंग ही करनी है। बट मुझे यह भी उम्मीद है कि मुझे डेली टू डेली कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत बैटिंग भी मिल जाती है बाद में, अभी नहीं बाद में। तो क्या जब घर से निकलूंगा मैं तो सिर्फ अपने बॉल्स लेके प्रैक्टिस करने के लिए जाऊंगा? नहीं, अपने बैटिंग का पूरा किट लेके भी जाऊंगा। क्यों? क्योंकि मेरा एंटिसिपेशन है, ठीक है फर्स्ट के 45 मिनट्स अगर मैंने बॉलिंग की है, उसकी प्रैक्टिस की है, मान लिया उसके लिए सिर्फ बॉल्स लगेंगी मुझे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अगर लास्ट 15-20 मिनट्स के लिए या हाफ एन आवर के लिए मुझे बैटिंग मिली तो बैटिंग किट को लेने के लिए मैं घर थोड़ी आऊंगा वापस, एक बार जब जा रहा हूं तभी साथ में लेके जाएंगे।
आई बात समझ में? राइट? तो क्या मैं एंटिसिपेट कर रहा हूँ? हाँ, कि फ्यूचर में मुझे बैटिंग के लिए बैटिंग किट की जरूरत लगेगी, ग्लव्स और जितने भी, जितने भी बैटिंग किट के जितने अपरेटस होते हैं वो सब लगेंगे। हाँ, तो अगर वो सब लगेंगे तो हम लेके जाएँगे साथ में, ताकि क्या हो पाए, ताकि हम एंटिसिपेशन के अकॉर्डिंग टाइम सेव कर पाए, मुझे वापस घर आने की जरूरत नहीं पड़ेगी। श्वेता का एक बड़ा अच्छा क्वेश्चन आया है, sir address of main memory and cache memory will not be same every time. तो श्वेता इस क्वेश्चन को आप अनआंसर्ड रखो, ये चीज मैं बताऊँगा आज से तीन लेक्चर के बाद मंडे को। हाँ जी, लिख के रख लो टाइमिंग, मेरा डेट और टाइम फिक्स है। मंडे को हम एक टॉपिक के बारे में बात करेंगे जिसका नाम है कैश मैपिंग। उसमें आपको समझ में आएगा कि ये अच्छा ऐसा होता है। तब तक के लिए अभी इस चीज को सस्पेंस रखो, ऐसा होता है। अब बात क्या कर रहा था मैं, वापस इस चीज पे आता हूँ एंटीसिपेशन की। एक और एग्जाम्पल दूँ, एक और एग्जाम्पल आपकी मॉम रखती है एंटीसिपेशन किस चीज का। आपके घर में अगर चाय बनती है बहुत रेगुलरली तो आपकी मॉम जहाँ खड़े होते हैं ना प्लेटफॉर्म पे, वहाँ, वहाँ जहाँ खड़े होते हैं ना उनका प्लेटफॉर्म और हॉब होता है किचन का, वहाँ पे छोटे-छोटे दो डब्बों में एक चीनी का डब्बा और एक चाय पत्ती का डब्बा हंड्रेड परसेंट एक्सेसिबल होता है उनको, इधर भी उधर एक इंच मुँह करने की जरूरत नहीं है। एक हाथ से निकाला चाय पत्ती डाली, दूसरे हाथ से निकाला शक्कर डाली। क्या इतने छोटे-छोटे डब्बे में ही आपके चाय शक्कर रहते हैं? हाँ, ऑलमोस्ट इतना बड़ा हर किसी के घर में रहता है। बट क्या इतनी ही शुगर, शुगर है आपके घर में, इतनी ही चाय पत्ती है आपके घर में? नहीं, ज्यादा है। बट फिर ये छोटे-छोटे डब्बे क्यों रखे? एक्सेसिबल हो जाए इसलिए कम टाइम में। आपकी मॉम को पता है कि दिन में चार बार, पाँच बार, दो बार, तीन बार चाय बननी है और उसके लिए उनको चाय पत्ती और शक्कर की जरूरत लगेगी, तो उन दोनों को एक साथ रख लिया छोटे डब्बों में निकाल के, ताकि बार-बार जब चाय की जरूरत लगे या चाय बनाने की जरूरत लगे तब उन्हें वो बड़े डब्बे में ऊपर चढ़ के, कहीं सीढ़ी पे चढ़ के या फिर बहुत ज्यादा मेहनत करके और ऊपर से डब्बा निकालने की जरूरत ना पड़े। एंड जो छोटे छोटे डब्बे हैं वो है कैश आपकी। सपोज एक, एक पर्टिकुलर टाइम पे आपकी मॉम जब चाय बना रही है तो शुगर खत्म हो गई, छोटे डब्बे में शुगर खत्म हो गई, तो वो क्या करेंगे, बड़े डब्बे की तरफ जाएँगे। अभी चाय के लिए जो शुगर आपने लेनी है वो ले ली। हाँ, उसके बाद क्या, उसके बाद आपकी मॉम, आपकी मॉम को पता है अब एक बार डब्बा नीचे उतरा है तो थोड़ी सी शक्कर और निकाल के वो छोटे डब्बे को फिल कर लो। क्यों? ताकि नेक्स्ट टाइम जब शा-, चाय बनाने की जरूरत पड़े तो इस बड़े डब्बे को ऊपर से नीचे उतारने की जरूरत ना पड़ेगी। समझ में आई? समझ में आई बात? समझ में आई? तो ये छोटा डब्बा जो शक्कर का है वो है Cache memory. और एग्जाम्पल किचन से बताऊँ तो आपकी मॉम जो है एक घर में छोटे सा, छोटा सा मसाले का डब्बा, एक राउंड, यूजुअली राउंड शेप का होता है, एक छोटे से मसाले का डब्बा जो है वो मेंटेन करती है, है ना। ऐसे छोटे-छोटे बॉक्सेस होते हैं, होते हैं ना, एक में नमक, एक में मिर्ची, एक में जीरा पाउडर, एक में राई, जो भी आप बोलो उन सारे अलग-अलग मसालों को अपनी अपनी लैंग्वेज में वो होते हैं, होते हैं। ऐसा क्यों? ये डब्बा क्यों मेंटेन किया जाता है? क्या इतने ही मसाले हैं आपके घर में? नहीं, बड़े-बड़े डब्बों में और बहुत बहुत सारे मसाले रखे हुए हैं अलग-अलग जगह पे, बट ये मसाले का डब्बा इसलिए यूज में आता है या बनाया जाता है ताकि एक बार जब आपकी मॉम मॉर्निंग में या इवनिंग में लंच डिनर जो भी बनाना है उन्हें करी या कोई भी प्रिपरेशन के लिए जाती हैं, अब उन्हें पता है कि प्रिपरेशन के लिए मुझे जीरा पाउडर भी लगेगा, जीरा भी लगेगा, धनिया पाउडर भी लगेगा, मिर्ची भी लगेगी, गरम मसाला भी लगेगा, तो वो सब क्या करती है, अगर उन्हें पता है कि नमक की जरूरत लगी तो मिर्ची भी लगेगी, मिर्ची की जरूरत लगी तो जीरा भी लगेगा, किसके लिए, जो भी करी सब्जी या जो भी कोई प्रिपरेशन करनी है उसके लिए, तो वो एक पर्टिकुलर डब्बे में, एक ब्लॉक में उसको रख लेती हैं और जैसे ही एक चीज की जरूरत लगी तो पूरा का पूरा ब्लॉक अपने पास में रख लेती हैं ताकि वहीं के वहीं सारा का सारा काम हो जाए। एंटिसिपेशन है उनका क्या कि सब्जी बनाते वक्त, करी बनाते वक्त या कोई भी खाना बनाते वक्त उन्हें चाय, नो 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 सॉरी, नमक, नमक के साथ मिर्ची, मिर्ची के साथ में जीरा पाउडर और बाकी के सारे मसाले एक साथ लगेंगे एक के बाद एक। तो उन्होंने इस डब्बे में उनको मेंटेन कर दिया ताकि जब भी कोई भी एक चीज की जरूरत हो पूरा डब्बा उठाया, वहीं से सब यूज कर लिया, कम टाइम में काम हो जाएगा। नहीं तो अगर एक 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 मसाला एक एक बड़े बड़े डब्बे से निकालने गए तो बहुत टाइम लग जाएगा ऑफकोर्स, और आपकी मॉम के पास एनीवे कभी टाइम होता नहीं है बहुत ज्यादा, है ना। टाइम सेव करने के लिए मॉम कैशिंग करती है, किसकी, छोटे छोटे मसाले के चीजों की, राइट। अब यहां पे एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट सा कंसेप्ट जो है वो यहां पे आया है, और वो आया है कि अगर एक बार मिस होता है तो क्या होता है। In case of miss CPU, miss मतलब कौन सा मिस, Cache Memory में मिस है ना, और कुछ मत समझना। इन केस ऑफ मिस है ना, CPU goes to main memory, accesses the required content and then brings the block. कौन सा ब्लॉक? कोई भी रैंडम ब्लॉक उठा के ले आएंगे Cache Memory में? नहीं, वही वाला ब्लॉक जिसके लिए मिस हुआ है Cache Memory, ठीक है। ब्रिंग्स द ब्लॉक, क्या लिखूं ब्लॉक के बीच में, ब्रैकेट में, विच कंटेन्स, वो वाला ब्लॉक जिसमें अभी करंट डिमांडेड कंटेंट है, which contains currently demanded content So brings the block from main memory to cache. तो अगर छोटे डब्बे में आपकी मॉम को शुगर नहीं मिली तो पहले वो बड़ा डब्बा उठाएँगी, बड़े डब्बे से एक चम्मच दो चम्मच जितनी शक्कर लेनी है वो डायरेक्टली यूज कर लेंगी पहले, उसके बाद में इस छोटे डब्बे को भर देंगी। वही मैंने कहा, सीपीयू को एक बाइट की एक वर्ड की जरूरत पड़ी, सीपीयू ने देखा कि Cache Memory में मिस हुआ है, तो वो बाइट या वर्ड जो सीपीयू को चाहिए था पहले सीपीयू मेन मेमोरी से एक्सेस कर लेगा, और उसके साथ ही साथ फिर वो जो बाइट या वर्ड जिस ब्लॉक के अंदर रखा है उस ब्लॉक को Cache Memory में कॉपी किया जाता है। ये सेकंड पार्ट क्यों जरूरी है? सेकंड पार्ट जो है वो फ्यूचर रेफरेंसेस में हिट लाने के लिए है। ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं और आगे समझते हैं एक पर्टिकुलर चीज को जो है average memory access time. On an average अब मेमोरी एक्सेस टाइम कितना लगेगा? On an average, average memory access time जो है उसे हम डिनोट करेंगे टी एवरेज से। वो होता है जब हिट है तब कितना मेमोरी एक्सेस टाइम लग रहा है फॉर ईच हिट प्लस मिस है तो मिस के टाइम पे मेमोरी का एक्सेस टाइम कितना है, memory access time for each miss. ये होगा आपका एवरेज मेमोरी एक्सेस टाइम। जब हिट है तो कितना टाइम लगेगा मेमोरी को एक्सेस करने के लिए हर एक बार, और जब मिस है तब कितना टाइम लगेगा। ये होगा average memory access time. It will replace with the previous block. Shweta, that also I will talk about कि जब आप एक ब्लॉक को लेके आते हो Cache Memory के अंदर तो क्या आपको रिप्लेसमेंट की जरूरत पड़ेगी? पड़ भी सकती है, नहीं भी पड़ सकती है। अगर एम्प्टी प्लेस है तो डायरेक्टली रख दो, नहीं है वहाँ पे कोई ऑलरेडी ब्लॉक रखा हुआ है तो रिप्लेस कर दो। ठीक है, अभी इस पर्टिकुलर इक्वेशन को मैंने नाम दिया है इक्वेशन नंबर वन, नंबर दे दिया, और ये है आपका जनरल फॉर्मूला। जनरल फॉर्मूला मतलब ये है एक जनरल कंसेप्चुअल फॉर्मूला। अब यहाँ पे ना मैक्सिमम स्टूडेंट्स को एक सबसे बड़ी जो क्वेश्चन दिमाग में आता है कि सर एवरेज में आपने टोटल रेफरेंस से तो डिवीजन किया ही नहीं, एवरेज कहाँ से आ गया, इसमें डिवीजन तो आया ही नहीं। एवरेज मतलब तो total time divide by average, total time divide by total references, ऐसा करते हैं हम, बट यहाँ तो डिवीजन आया ही नहीं। तो मैं बता दूँ कि यहाँ डिवीजन ऑलरेडी इस एच और वन माइनस एच में है। ये एच नंबर ऑफ हिट्स नहीं है, ये हिट रेशियो है। इसमें number of hits divided by hit ratio already या डिवाइड बाय टोटल रेफरेंसेस है। तो अगर एक हिट के लिए इतना टाइम है तो टोटल हिट के लिए कितना टाइम लगेगा, यहाँ से निकले जाएगा डिवाइड बाय टोटल रेफरेंसेस। नहीं समझ में आएगा यार तुमको।
यहाँ तो मने समझानो पड़ेगा हमारे, नहीं तो समझ में न को आवेंगो। ओके, चलो एक काम करते हैं, पहले तो ये इक्वेशन नंबर 1 हमारा ये है जनरल फॉर्मूला, इसको लिख लेते हैं, ठीक है। फिर आगे बात करता हूं, आगे क्या है, जनरल फॉर्मूला के आगे है ये, मैं एग्जाम्पल लेता हूं एक, बताता हूं example. Suppose CPU referred memory total 200 times. Among those we had hit 160 times and miss 40 times. 200 हो गया total. Each hit requires 10 nanosecond time. So whenever there is a hit, CPU requires 10 nanosecond time to access the content from memory, and each miss requires 100 nanosecond. हर एक मिस के लिए 100 नैनोसेकंड लगेगा, ऑफ कोर्स ज्यादा टाइम लगेगा क्योंकि मेन मेमोरी तक जाना पड़ता है, और हर एक हिट के लिए 10 नैनोसेकंड लगा। अच्छा, अब यहां पे अगर कैलकुलेट करूं टोटल हिट टाइम तो कितना हो जाएगा, टोटल हिट का टाइम कितना होगा बताओ? 160 हिट है, हर एक हिट के लिए 10 नैनोसेकंड, तो टोटल हिट का टाइम हो जाएगा 160 into 10 nanosecond, 1600 nanosecond. Total miss time कितना हो जाएगा? वो होगा 40 टाइम्स तो मिस है, हर एक मिस के लिए लगेगा 100 नैनोसेकंड, 4000 नैनोसेकंड। तो टोटल सारे रेफरेंसेस के लिए टाइम कितना हुआ? 5600 नैनोसेकंड आ गया। अब आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है? आगे है अगर टोटल टाइम इतना है तो एवरेज टाइम कितना होगा एक मेमोरी रेफरेंस के लिए? ये टोटल टाइम निकला है 200 रेफरेंसेस के लिए। 200 के लिए अगर इतना है तो एक मेमोरी रेफरेंस के लिए कितना टाइम लगेगा? Average one memory access time will be equal to 5600 nanosecond divide by 200, कितना होगा ये बताओ?
28 nanosecond. Is that fine? Sir please update, please कुछ बोलिए पीडीएफ के बारे में। पीडीएफ अपडेट कर दूंगा, ये क्लास के बाद मैं पीडीएफ डाल दूंगा, ठीक है। 28 नैनोसेकेंड। यही चीज तो हम डायरेक्टली भी तो कर सकते थे। कैसे? आप देखो कि हिट रेशो कितना है, टोटल रेफरेंसेस में से 160 टाइम हिट हुआ, मतलब 0.8, और मिस रेशो कितना होगा 20%। तो अगर टी एवरेज निकालने जाएं तो डायरेक्टली फॉर्मूला लगा सकते हैं, 0.8 टाइम्स आपको लगेगा 10 प्लस 0.2 टाइम्स आपको लगेगा 100, राइट। यहां जाएगा 8, यहां जाएगा 20, 28 नैनोसेकेंड। अब आप बोलोगे सर ये दोनों एक जैसे मैच कैसे हुए? यहां देखो 0.8 कैसे आया 160 डिवाइड बाय 200 से, ये 0.2 कैसे आया 40 डिवाइड बाय 200 से। तो हमने यहां यूं समझ लो कि 10 इंटू 160 डिवाइड बाय 200, यहां पे 40 इंटू 100 डिवाइड बाय 200 कर दिया। 200 कॉमन ले लो, वही तो यहां किया हुआ है। देखो 60 इंटू 10 प्लस 40 इंटू 100, दोनों का एडिशन डिवाइड बाय 200, वही तो है। तो एवरेज निकल गया। हाँ जी, अब कंफ्यूज नहीं होना है। अब है सबसे important topic, types of cache access. Sure Rahul, after this class I will drop all these PDF. दो टाइप के कैश के एक्सेस होते हैं कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन में। जो डिजाइनर है कंप्यूटर का वो डिसाइड कर लेता है कि कौन सा टाइप का एक्सेस सिस्टम में रखना है। एक साइमल्टेनियस होता है, एक होता है हायरार्किकल। ठीक है, साइमल्टेनियस एक्सेस का मतलब होता है कि पैरेलल एक्सेस। साइमल्टेनियस एक्सेस को हम पैरेलल एक्सेस भी बोलते हैं। क्या मतलब है? सीपीयू जब कोई कंटेंट चाहता है तो वो कैश को भी सिग्नल भेजेगा, मेन मेमोरी को भी भेजेगा एक साथ। एक साथ अगर एक साथ सिग्नल भेजा तो कम देर में ही सीपीयू को पता चल जाता है कि वो कंटेंट सीपीयू से जो कैश में सिग्नल गया है उसके अकॉर्डिंग वो कंटेंट कैश में है कि नहीं है, हिट है कि नहीं है। अब आप बोलोगे सर कम देर में कैसे पता चल जाएगा? ऐसे पता चल जाएगा क्योंकि कैश छोटी है, एक्सेस टाइम कम है, मेन मेमोरी बड़ी है, उसका एक्सेस टाइम ज्यादा है, तो ऑफकोर्स कम टाइम में पता चल गया कि cache memory में वो कंटेंट मिला कि नहीं मिला। अगर उतने टाइम में कंटेंट मिल गया तो इस इतना इसका मतलब है कि हिट के टाइम पे सिर्फ cache memory एक्सेस के बराबर टाइम लगेगा और काम हो जाएगा कि कंटेंट मिल गया। बट अगर मिस हुआ तो ये वाला जो सिग्नल हमारा मेन मेमोरी तक गया है वो कंटिन्यू होता रहेगा। यस, तो मिस के टाइम पे टोटल टाइम कितना लगेगा? सिर्फ मेन मेमोरी एक्सेस टाइम के बराबर। क्यों? क्योंकि हमने दोनों का एक्सेस एक साथ स्टार्ट किया था। आया समझ में? नहीं, मेरे को पक्का पता है तुमको नहीं समझ में आएगा जब तक छोटे-छोटे एग्जाम्पल ना दूं मैं। अभी तो मैं दे दूंगा। आईआईटी में क्या करोगे बच्चा, वहां पे जब टीचर्स पढ़ाने आएंगे तो तुम्हारे को ऐसी छोटी-छोटी चीजें बिल्कुल नहीं समझाएंगे, तुमको खुद से समझना पड़ेगा। लेवल अप करो जरा। लुक एट दिस, कैश का एक्सेस टाइम मैंने मान लिया 10 नैनो सेकेंड। अज्यूम करो मेन मेमोरी का एक्सेस टाइम लेट्स से 50 नैनो सेकेंड है। तो जब सीपीयू ने एक सिग्नल जनरेट किया तो हिट के टाइम पे सिर्फ 10 नैनो सेकेंड में पता चल जाएगा सीपीयू को कि वो कंटेंट कैश में है कि नहीं है, एक्सेस हो गया। बट अगर सीपीयू को पता चला कि 10 नैनो सेकेंड के बाद पता चला कि वो कंटेंट Cache memory में नहीं है, तो क्या उसके बाद मेन मेमोरी एक्सेस होगी? नहीं, मेन मेमोरी का एक्सेस ऑलरेडी 10 नैनो सेकेंड तक हो रहा है, तो और एक्स्ट्रा कितना टाइम? 40 नैनो सेकेंड और लगा। हाँ, और क्या मिल गया? मेन मेमोरी से वो कंटेंट मिल गया। मतलब टोटल कितना टाइम लगा? सिर्फ मेन मेमोरी के एक्सेस के बराबर ही तो टाइम लगा। ठीक है, तो जो साइमल्टेनियस या पैरेलल एक्सेस का फॉर्मूला है टी एवरेज का, वो अब हो जाएगा स्पेसिफिक। क्या हो जाएगा स्पेसिफिक? स्पेसिफिक हो जाएगा जब हिट है तब Cache memory का एक्सेस टाइम, और जब मिस है तो सिर्फ मेन मेमोरी का एक्सेस टाइम आपको लगेगा। यह है आपका साइमल्टेनियस एक्सेस का फॉर्मूला। ठीक है, अब बात करते हैं हायरार्किकल एक्सेस की। हायरार्किकल एक्सेस बोलता है ये है आपका सीरियल एक्सेस। सीरियल मतलब वन बाय वन एक्सेस करना है। सबसे पहले सीपीयू सिर्फ कैश पे ही एक्सेस करेगा। अगर कैश में हिट हुआ वेल एंड गुड, नहीं हुआ तो फिर सीपीयू इस मेन मेमोरी को एक्सेस करने के लिए जाएगा। अगर मेन मेमोरी में कंटेंट मिलेगा तो ऑफकोर्स मिलेगा ही मिलेगा, बट मेन मेमोरी का एक्सेस इनिशिएट कब होगा? जब सीपीयू ये चेक कर ले कि कैश में हिट हुआ कि मिस हुआ। तो इसका मतलब है कि जब मिस होगा तो पहले सीपीयू को चेक करना पड़ेगा कि Cache memory में कितना टाइम लगा, उसके बाद फिर मेन मेमोरी का एक्सेस इनिशिएट होगा तो वो एक्स्ट्रा टाइम लगेगा। यस, उस केस में जो टी एवरेज आपको मिलेगा वो होगा जब हिट है तब सिर्फ कैश का एक्सेस टाइम प्लस जब मिस है तब कैश और मेन मेमोरी दोनों का एक्सेस टाइम लगेगा।
ये है हायरार्किकल का फॉर्मूला। अब आप एक काम करो, इस वन माइनस एच को मल्टीप्लाई करो टीसीएम के अंदर। टीसीएम का मल्टीप्लीकेशन कर सकते हो वन माइनस एच में, जी हाँ, आपको मिलेगा ये H TCM plus TCM minus H into TCM plus, मैं one minus H into TMM as it is रखता हूं। ये एच टीसीएम से एच टीसीएम कैंसिल, तो फॉर्मूला जो रिड्यूस्ड फॉर्मूला है मैथमेटिकली वो है TCM plus one minus H into TMM. इसको हम इक्वेशन नंबर थ्री दे देते हैं और इसको हम इक्वेशन नंबर टू दे देते हैं। यहां पे टी एवरेज का मतलब है average memory access time, H is cache का हिट रेशियो। एक चीज बताओ तुम लोग को, ये जो जो मैंने अभी तक समझाया समझ में आ रहा है? खोपड़िया में कुछ घुस रही है बातें कि नहीं? Cache memory का एक्सेस टाइम और ये होगा मेन मेमोरी का एक्सेस टाइम। बहुत बढ़िया, चलिए तो अब ये तीनों इक्वेशन आपको मिल गई। हाँ जी, अब सबसे बड़ा क्वेश्चन जो आता है कि कब कौन सा यूज करना है, कौन सा फॉर्मूला कब लगेगा। ये तीन में से साइमल्टेनियस एक्सेस है कि हायरार्किकल एक्सेस है या फिर ये वाला जनरल फॉर्मूला, कौन सा फॉर्मूला कब लगाना है। इसके लिए आपको एक छोटा सा हायरार्की, एक छोटी सी एक ट्री याद रखनी है। अच्छा ये बताओ, यहां पे इस फॉर्मूला में क्या मैंने स्पेसिफिकली लिखा है ये Cache Memory का एक्सेस और ये मेन मेमोरी का एक्सेस टाइम है, लिखा है यहां पे? हाँ, इस फॉर्मूला में भी लिखा है मैंने कि ये Cache Memory का एक्सेस टाइम और ये मेन मेमोरी का एक्सेस टाइम है स्पेसिफिकली, कि कैश का एक्सेस टाइम कितना और मेन मेमोरी का एक्सेस टाइम कितना लिखा है। हाँ, क्या यहां पे लिखा है कि कैश का स्पेसिफिक एक्सेस टाइम कितना और मेन मेमोरी का एक्सेस टाइम कितना लिखा है?
नहीं। तो कभी-कभी ना आपको पहले क्वेश्चन को समझना पड़ेगा, रीड करना पड़ेगा कि क्या उन्होंने Cache Memory और मेन मेमोरी के एक्सेस टाइम्स दिए हैं क्वेश्चन में कि नहीं। अगर क्वेश्चन में नहीं दे रखा है कि कैश का एक्सेस टाइम और मेन मेमोरी का एक्सेस टाइम क्या है, तो इसका सिंपल सिंपल मीनिंग होगा कि उन्होंने सीधे सीधे बात रख रखी है कि हिट के टाइम पे इतना टाइम लगेगा, मिस के टाइम पे इतना टाइम लगेगा। एक्सेस कोई भी हो, किसी भी टाइप का हो, डजेंट मैटर, हिट, हिट में इतना टाइम, मिस में इतना टाइम, वर्ड्स में लिखा होगा। कैश का एक्सेस टाइम और मेन मेमोरी का एक्सेस टाइम अलग से गिवन नहीं होगा। तो अगर ऐसा कुछ है तो आप जनरल फॉर्मूला लगा लेना। तो सबसे पहले आपको जो चेक करना है क्वेश्चन में, वो ये चेक करना है कि क्या कैश और मेन मेमोरी का एक्सेस टाइम गिवन है या नहीं। नहीं है तो आप जनरल फॉर्मूला लगा लेना, अगर है तो फिर आपको साइमल्टेनियस वर्सेस हायरार्किकल देखना। तो मैं यहां पे लिख देता हूं कि सबसे पहले चेक करना है कि if TCM comma TMM given और नॉट। अगर नहीं दे रखा है तो फिर आपको जनरल फॉर्मूला यूज करना है। याद रहे सबसे पहली चीज आपको यही चेक करनी है, उसके बाद फिर आप हायरार्किकल साइमल्टेनियस के बीच में डिफरेंस करने जाओगे। पहले ये चेक मत कर लेना। ये अगर पहले सेकंड वाली पोजीशन पहले चेक कर ली तो फिर तुम्हारा आंसर गलत। सबसे पहले ये चेक करना कि डीसीएम टीएमएम गिवन है कि नहीं, नहीं गिवन है तो directly general formula equation number 1 use कर लेना। अब अगर गिवन है यस, तो फिर आपको ये चेक करना है कि क्या क्वेश्चन में कोई दो वर्ड दे रखे हैं, हायरार्की या फिर लेवल। अगर ये दोनों में से दोनों में से कोई भी एक वर्ड गिवन नहीं है तो आप यूज करेंगे साइमल्टेनियस एक्सेस, अगर गिवन है तो आप यूज करेंगे हायरार्किकल एक्सेस। यस then, पर ये तब चेक करना जब सबसे पहले ये चीज आपको क्लियर हो जाए।
अब एक चीज जो मैं यहां आपको क्लियर बता दूं कि ये वर्ड कैसे मेंशन होंगे क्वेश्चन में। क्वेश्चन में मेंशन होगा टू लेवल मेमोरी हायरार्की और टू लेवल मेमोरी सिस्टम और अ लेवल वाइज मेमोरी सिस्टम और मेमोरी हायरार्की और अ हायरार्किकल मेमोरी सिस्टम, ऐसा कुछ करके, और ये दोनों में से कोई एक वर्ड दे रखा है तो हायरार्किकल लेवल लगा देना, नहीं दे रखा है तो साइमल्टेनियस लगाना। कभी-कभी क्वेश्चन में ना साइमल्टेनियस को देने का एक स्पेसिफिक लाइन भी लिखा रहता है, वो भी मैं बता देता हूं। इसको डिनोट करने का वो बता देते हैं इस तरीके से कि जब मिस है तो कैश में सर्च करने का टाइम कुछ नहीं लगेगा, cache lookup time is zero. Cache देखो यहां पे कैश का लुकअप टाइम है कि मिस है तो भी हमने Cache Memory में सर्च किया, पता चला कि मिस है। यहां पे मिस का या हिट का लुकअप टाइम नहीं है, ये एक्सेस का टाइम है। हमें पता था कि कंटेंट मिल जाएगा तो हमने उसको एक्सेस किया इतने टाइम में, बट यहां पे कंटेंट नहीं पता है या नहीं है तो भी एक्सेस एक्स्ट्रा लगा। क्यों लगा? लुकअप टाइम के लिए। तो लुकअप टाइम अगर जीरो है इसका मतलब ये साइमल्टेनियस एक्सेस बन जाएगा। तो यहां पे कभी-कभी इस फॉर्मूला को या साइमल्टेनियस एक्सेस के लिए वो एक स्टेटमेंट लिख देते हैं कि cache lookup time is zero. Cache का लुकअप टाइम जो है वो है जीरो, तो वो साइमल्टेनियस एक्सेस हो जाएगा। याद रखिएगा इस चीज को, पर ये पहले देख लेना बबुआ, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। क्वेश्चन में दे रखा है कि hierarchical memory system when there is a hit इतना टाइम, मिस इतना टाइम। तो आप बोलोगे हायरार्किकल, हायरार्किकल फॉर्मूला लगा देंगे, गलत हो जाओगे। क्यों? क्योंकि हिट मिस का फॉर्मूला लगाना है, जनरल वाला। ठीक है, चलिए तो अब एक काम करते हैं, जो आगे की चीजें हैं वो हम कल पे रखते हैं, है ना। तो Locality of Reference अगर इंक्लूड किया तो टी एवरेज कितना, टी एवरेज कितना, जब ब्लॉक ट्रांसफर किया इंक्लूड किया तो कितना, और फिर उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस, ये सारी चीजें हम कल करेंगे और फिर आपके लिए कुछ होमवर्क आएगा, ये हम कल करते हैं। और कल हमारे पास एक स्पेशल सेशन है जिसमें हम बात करेंगे कैश राइट के बारे में कि अगर मेमोरी में, Cache Memory में राइट हुआ तो उससे क्या इंपैक्ट हो सकता है। ठीक है, तो ये सारी चीजें हम कल देखेंगे। बट उसके पहले एक छोटा सा अनाउंसमेंट है, सुनते जाइए। वो अनाउंसमेंट ये है कि अगर आपको gate की प्रिपरेशन के लिए प्लस का सब्सक्रिप्शन चाहिए और आप 23 की भी प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप बोलोगे सर एक साल का सब्सक्रिप्शन हम जुलाई में लेंगे या फिर एक साल का सब्सक्रिप्शन हम फरवरी में लेंगे। तो अगर आप फरवरी में लेना चाहते हो एक साल का सब्सक्रिप्शन तो अभी ले लो। क्यों? क्योंकि फरवरी तक का सब्सक्रिप्शन आपको मिल जाएगा अभी। कैसे? आप 12 मंथ का सब्सक्रिप्शन अगर लेंगे तो 4 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन आपको फ्री मिल रहा है और ये ऑफर सिर्फ और सिर्फ टेंथ अक्टूबर तक ही है। तो अगर आपका एम है कि gate 23 भी आपको लिखना है तो अभी से सब्सक्रिप्शन लेके जो बचा हुआ टाइम है 4 मंथ का उसको यूटिलाइज करो और उतना ही पेमेंट आपको करना है जितना 12 मंथ्स के लिए आपको करना है, तो आपको एक्स्ट्रा पेमेंट करने की भी जरूरत नहीं है। और सबसे बड़ी बात वो ये कि अगर आप ये कोड यूज करोगे VDEEP10 for your subscription तो आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट और मेरा पर्सनल गाइडेंस मिलेगा। अगर आप लोग कोई भी सब्सक्रिप्शन लें, याद रखें ये है कोड, ये आपको याद रहना चाहिए, कोड यही यूज करने का है। नया बैच 23 का भी स्टार्ट हो गया है, होने वाला है थर्टींथ ऑफ अक्टूबर से with the course algorithm by Sanchit Jain sir. तो ये 22, 23 दोनों के लिए काम आ जाएगा। अगर आप 22 के लिए भी तैयारी कर रहे हैं तो भी, और 23 के लिए तैयारी कर रहे हैं तो भी। अगर आप कैंपस प्लेसमेंट की तैयारी कर रहे हैं आईटी जॉब के लिए तो भी आपके पास एक अलग कैटेगरी है अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे, और यहाँ पे इस कैटेगरी में आपको मिलेंगे टॉप एजुकेटर्स जो अलग-अलग सब्जेक्ट्स और अलग-अलग चीजें बहुत क्लास, टॉप क्लास तरीके से पढ़ाते हैं। नई टेस्ट सीरीज, नई बैचेस, बहुत कुछ स्टार्ट होने वाला है और हो भी चुका है। तो अब अगर आप चाहते हैं कि कैंपस प्लेसमेंट आपको नेल करना है तो ये सब्सक्रिप्शन ले लो। इस सब्सक्रिप्शन को भी लेने के लिए आपको कोड यही लगेगा। ये है टेलीग्राम चैनल जहां पे मैं अपनी क्लास की पीडीएफ और अनाउंसमेंट्स, लेक्चर लिंक ड्रॉप करते रहता हूं, तो आप इसको ज्वाइन कर लो ताकि आप लोगों को लेक्चर लिंक एक्सेस करने को मिल जाएगी। और अगर आपको ज्यादा डिस्काउंट के साथ अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे सब्सक्रिप्शन चाहिए तो आप हमारा वीकली कॉम्बेट लिखिए, जो कि है हमारा स्कॉलरशिप टेस्ट। ये टेस्ट को एक्सेस कैसे करना है, इस पर्टिकुलर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक एक्सेस करो कॉम्बेट की, gate Combat की, उस पे एक्सेस करके एनरोल कर दो। अगर आप फर्स्ट टाइम लर्नर हैं तो आपको एनरोलमेंट के लिए कोड यूज करना पड़ेगा वीदीप टेन और फ्रीली एनरोल कर लोगे। अगर आपकी रैंक अच्छी है तो अप टू 100% का डिस्काउंट मिल सकता है अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे सब्सक्रिप्शन के लिए। हर संडे 11 एएम को ये कॉम्बैट होता है, तो एनरोल करके और रेडी रहिएगा संडे 11 एएम को। और साथ ही साथ अगर आप लोगों को लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं तो चैनल को सपोर्ट करो by liking and sharing the sessions, subscribe कर लो चैनल को और ये घंटी बजा दो ताकि आपके फोन की घंटी बजे जब मैं क्लास लेने आऊं। Thank you so much for joining. See you tomorrow at the same time 4 PM. Before that 9:30 AM मेरी क्लासेस चल रही हैं इंटरव्यू सेशंस की, जिसमें मैं आपको इंटरव्यू के कुछ अच्छे इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस दिखा रहा हूं और उनके सॉल्यूशंस डिस्कस कर रहा हूं। तो 9:30 AM live free में इसी यूट्यूब चैनल पे मिलेंगे कल सुबह। तब तक के लिए have a great day and happy learning. Bye bye everybody.